आपके पास आगे क्या दे रहे हैं? The factors of eight are one two four and eight. Eight के फैक्टर्स किस तरीके से बनेंगे? द फैक्टर्स ऑफ एट। अब कैसे निकालेंगे? देखें, एक तो सिंपल, अगर आपके पास छोटा नंबर है ना तो आप इस तरीके से निकाल सकते हैं। ये हमने पॉइंट लगाया one two three four five six seven eight. पहले आप देखें वन वन का इसमें से पेयर बन रहा है, ये एक पेयर, ये दूसरा पेयर, और ये कितने पेयर बन रहे हैं? एट पेयर। तो आपने लिख लिया वन मल्टीप्लाइड बाय एट। फिर आप देखें टू टू इसके पेयर बन रहे हैं, वन टू थ्री फोर। कितने पेयर बन रहे हैं? One two three four. Two के जो है मीन्स इसमें टू आ रहे हैं ना, कितने बन रहे हैं? फोर पेयर बन रहे हैं, तो हमने कहा टू फोर जार एट। फिर अब थ्री के बन रहे हैं आपके पास, थ्री देखें one two three four five six seven eight, three के पेयर्स बनेंगे, ये थ्री के और ये थ्री के, नहीं ये आपके पास दो रह गया आखिर में। फोर के बन सकते हैं, तो फोर के आपके पास ये देखें, ये four, one two three four, one two three four, ये आपके पास पेयर्स बन रहे हैं फोर के, लेकिन ये रिपीटेशन हो रही है। कितने पेयर्स बन रहे हैं फोर के? टू, लेकिन ये आपके पास क्या हो रहा है? रिपीटेशन हो रही है, मीन्स ये टू फोर और ये फोर टू, तो आप ये नहीं लिखेंगे, ये आपके पास आएगा one two four and eight. तो इसके फैक्टर्स क्या होंगे? One two four and eight. Okay, फिर अब नेक्स्ट आप देखें ट्वेल्व, ट्वेल्व में आपके पास फैक्टर्स कैसे बनेंगे? फैक्टर्स ऑफ ट्वेल्व, वन के टेबल में वन से तो आप स्टार्ट आपने करना है वन से, ठीक है। वन को आप ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करवाएंगे तो ट्वेल्व आएगा। टू के टेबल में ट्वेल्व किससे आता है? सिक्स से, मीन्स टू के आपके पास सिक्स पेयर बन जाएंगे तो ट्वेल्व होगा। थ्री के टेबल में थ्री के फोर पेयर्स बनेंगे तो ट्वेल्व आएगा। फोर के टेबल में थ्री पेयर्स बनेंगे तो ट्वेल्व आएगा। अब देखें ये दोबारा रिपीटेशन हो गई, तो ये आप छोड़ दें, ये आपके पास आएगा। पेयर्स क्या होंगे? One two three four six and twelve, ठीक है। ये आपके पास इस तरीके से हम फैक्टर्स निकालते हैं। फिर factors of eighteen, factors of eighteen one के टेबल में आएगा, टू के टेबल में किससे आता है? नाइन। थ्री के टेबल में थ्री सिक्स और एटीन। फोर के टेबल में एटीन आता है? नहीं। फाइव के टेबल में एटीन आता है? नहीं। सिक्स के टेबल में एटीन आता है? जी। सिक्स थ्री ज़ार होगा तो वो रिपीटेशन होगी, तो आप यहाँ पे छोड़ देंगे इसको। ये आपके पास होगा वन टू थ्री सिक्स, अब थ्री के बाद यहाँ से लिखेंगे six nine eighteen are factors of eighteen. Next question देखें, एग्जाम्पल आपके पास दी हुई है पेज नंबर थर्टी फोर पे।
कि एट जो है वो फैक्टर है 256 का या नहीं, ये हमें कैसे पता चलेगा? एग्जाम्पल है आपके पास, example one is eight a factor of 256। हम क्या करेंगे, 256 को 8 से डिवाइड करवा देंगे। ठीक है, कैसे होगा आपके पास, थ्रीज आर ट्वेंटी फोर, वन यहाँ से आपके पास रह जाएगा और सिक्स टूज आर सिक्सटीन, तो रिमाइंडर ज़ीरो आ रहा है। अगर रिमाइंडर ज़ीरो आ रहा है डिवाइड करने के बाद तो ऑब्वियसली सी बात है कि 8 जो है वो आपके पास फैक्टर है। तो 8 जो है वो डिवाइड कर रहा है 256 को विदाउट लीविंग एनी रिमाइंडर। ठीक है, तो आपके पास 8 जो है वो फैक्टर होगा 256 का और 256 मल्टीपल होगा 8 का। ठीक है, वो डिविजिबल होगा किससे, 8 से। ठीक।